हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो यार? Welcome to our channel Ruhi Shafat. Ruhi Shafat channel में आप सभी का स्वागत है। मैं रूही, आज मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगी short novel the old man and the sea. इसे यूएस में इंग्लिश में लिखा गया Ernest Hemingway के द्वारा 1951 में लिखा गया और इसे पब्लिश कराया गया 1952 में चार्ल्स के द्वारा। ये टोटल 127 पेजेस का है। 1953 में इस नोवेला को the Pulitzer prize of fiction मिला। 1954 में नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर मिला। Ernest Hemingway का जन्म हुआ 21 जुलाई 1899 में और इनकी मृत्यु हुई 2 जुलाई 1961 में। उस वक्त ये 61 के एज में थे जब इनकी मृत्यु हुई और इनका जन्म और मौत दोनों यूएस में ही हुआ।
इस नोवेल की शुरुआत हैवाना से होती है जो Cuba में है, जहां एक ओल्ड मैन होता है जिसका नाम होता है Santiago. यह व्यक्ति फिशिंग करता है, फिशरमैन होता है। इसकी वाइफ इस दुनिया को त्याग देती है।
यह ओल्ड मैन चौरासी दिन से कंटिन्यूअसली फिशिंग कर रहा होता है।
लेकिन इसकी बदकिस्मती देखिए कि अभी तक इसके हाथ एक भी मछली नहीं आई। यह बात Santiago के लिए बहुत ही ज़्यादा दुखदाई और शर्मनाक वाली बात थी। इसलिए Santiago के जो फ्रेंड्स थे, जो उनके साथ फिशिंग किया करते थे, वो उनका काफ़ी ज़्यादा मजाक उड़ाया करते थे इस बात को लेकर कि चौरासी दिन हो गए हैं और इसने अभी तक एक मछली भी नहीं पकड़ा है, एक भी मछली नहीं पकड़ा है। और Santiago अपने आप को अनलकी समझने लगता है। Santiago के साथ एक लड़का होता है, यंग बॉय, जिसका नाम होता है Manolin. Manolin के पेरेंट्स Manolin को मना करते हैं कि तुम Santiago के साथ ना रहा करो, अब तुम अपना टीचर, अपना किसी अच्छे व्यक्ति को ढूंढ लो जो अच्छे से फिशिंग करता हो। ये जो Santiago है ये तो खुद चौरासी दिन से कोई मछली नहीं पकड़ सका है, तो तुम इसे भूल जाओ, इसके साथ नहीं रहो, कोई अच्छा मास्टर ढूंढ लो तुम। बट Manolin का तो दिल लगता था नहीं Santiago के बिना, और वो Santiago का काफ़ी हेल्प भी किया करता था क्योंकि Santiago बूढ़ा हो चुका था और जो Manolin है वो हमेशा ओल्ड मैन की हेल्प किया करता था, केयर किया करता था, उसके बोट हमेशा समुद्र में उतारना और चढ़ाना, वो ऐसा काम किया करता था। हर रात की तरह Santiago उस रात भी लोएंस की सपने देखता रहा और नेक्स्ट मॉर्निंग वो फिशिंग के लिए निकल गया। Santiago बोट को गल्फ ऑफ मैक्सिको की तरफ ले जाता है। दोपहर तक वो गल्फ ऑफ मैक्सिको में पहुंचते ही कांटा बिछा देता है और ये देखिए कि आज उसकी मछली फंस गई।
उसने डिसाइड कर लिया कि आज मैं मछली को पकड़ लूँगा और अच्छे से आज खाऊंगा मछली को और मैं बेचूंगा भी। जैसे ही मछली फंसी, Santiago उसे खींचने लगा। Santiago अब क्या उस मछली को खींचेगा? मछली इतनी बड़ी थी कि मछली ही Santiago को अपने तरफ खींचने लगी। उस मछली का नाम था मार्लिन। वो बहुत ही ज़्यादा बड़ी मछली थी। ऐसे करते एक रात बीत जाता है और सुबह हो जाता है। Santiago मछली को खींचता है, लेकिन क्या होता है कि मार्लिन Santiago को अपने तरफ खींचने लगती है। इससे Santiago के हाथ जख्मी हो जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा Santiago थक भी जाता है, बहुत ही ज़्यादा बुज़ुर्ग होता है और उसके शरीर में ताकत नहीं होती है कि वो अब फिर से मछली को खींचे। वो काफ़ी ज़्यादा थका हुआ रहता है, काफ़ी ज़्यादा थक जाता है। इसी तरह करते करते दो दिन दो रात बीत जाते हैं। तीसरे दिन सडनली मार्लिन मछली जंप करती है, पानी से बाहर आती है। Santiago देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि उसने अपने लाइफ में आज तक इतनी बड़ी मछली नहीं पकड़ी। Santiago सपने देखने लगा कि अब ये फ़िश को बेचेगा, पैसे कमाएगा और ख़ुद भी खाएगा। इस फ़िश से बहुत से लोगों का पेट भी भर जाएगा। इतनी बड़ी मछली पकड़ाई है। ये मार्लिन मछली मेरा आ, इतना दिन का जो खाली गया, अनलकी दिन गया, आज तो मेरा दिन बना दी। वो बहुत ही ज़्यादा खुश था। उसने हिम्मत न हारते हुए रस्सी को ज़ोर से खींचा और अपने भाले से मार्लिन फ़िश को मार दिया। फिर Santiago अपने बोट के साइड में मार्लिन फ़िश को बांध देता है। अब Santiago Cuba की तरफ बढ़ने लगा, लेकिन होता क्या है कि मार्लिन को भाले से लगने के वजह से उसके खून निकलने लगते हैं। मार्लिन के खून से शार्क आने लगता है। ढेर सारे शार्क जमा हो जाते हैं वहाँ पे और मार्लिन फ़िश को खाने लगते हैं। Santiago क्या करता है, अपने भाले से शार्क को मारने लगता है। इसी तरह करते करते कुछ शार्क को वो जख्मी कर देता है, मार देता है और इसी तरह बच बचाते वो Cuba की तरफ बढ़ने लगता है। किसी तरह वो पहुंच जाता है। वहाँ ढेर सारे लोग थे। वो लोग भी थे जो Santiago का मजाक बनाया करते थे और वहाँ पे Manolin भी था। Santiago का इतना बड़ा मछली पकड़ने पर उसके जितने भी दोस्त थे जो जो मजाक बनाया करते थे, उन्हें बहुत शर्मिंदगी महसूस हुई।
वो अपने गलती को स्वीकार किए कि मुझे इतना मजाक नहीं बनाना चाहिए और माफ़ी भी मांग रहे थे। लेकिन तब तक Santiago अपने झोपड़ी में चला गया और अपने बिस्तर पे जा कर के वो सो गया। Santiago बहुत ही ज़्यादा दुखी हुआ क्योंकि उसने मछली पकड़ी तो थी, लेकिन उसके बस स्केलेटन ही बचे थे। क्योंकि जब वो मछली को ला रहा था, मार्लिन फिश को ला रहा था, तो शार्क उसके पीछे पड़ गए थे। वो शार्क मार्लिन फिश को खा गया और उसके सिर्फ और सिर्फ हड्डियाँ ही बची। जब उन हड्डियों को नापने लगा कि वो मछली कितनी बड़ी है मार्लिन, तब पता चला कि वो 18 फीट की मछली थी। आप सोच ही सकते हो कि वो कितनी लंबी मछली होगी, कितनी बड़ी। Manolin Santiago के झोपड़ी में जाता है और वो देखता है कि उसके हाथ बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गए हैं Santiago के। उसे बहुत दुख होता है। वो उनके लिए कुछ खाने को लाता है, फिर वो चला जाता है। Santiago बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है कि मैं तो अनलकी ही ठहरा, मैं कितना ज़्यादा सपना देख रहा था कि मैं मछली को पकड़ूंगा और इसे बेचूंगा, पैसा कमाऊंगा और इसे खाऊंगा भी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया।
हमारी आज की novella the old man and the sea यहाँ पे ख़त्म होती है। आई होप फ्रेंड्स आप सभी को बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी होगी। प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर लेना और न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching.